आज मैं आपके लिए बहुत ही टेस्टी चॉकलेट केक की रेसिपी लेके आई हूँ। ये चॉकलेट हम घर में बहुत ही आसानी के साथ, ना मैंने इसमें ओवन का यूज़ किया है, ना अंडों का यूज़ किया है, यहाँ तक कि मैंने इसमें दही का भी यूज़ नहीं किया है। तो बहुत ही इजी चॉकलेट केक आप घर पे बना सकते हैं। तो यहाँ देखिए एक बाउल लिया है, उसके ऊपर मैंने छन्नी रख दी है और एक कप यहाँ पे मैंने मैदा लिया है। रेशो का आप ध्यान दें तो आपकी केक एकदम परफेक्ट बनेगी। तो एक कप मैदा यहाँ पे मैंने लिया है और आधा कप पिसी हुई चीनी ली है। Powdered Sugar ही आपको यहाँ पे लेना है। पिसी हुई चीनी ये सफिशिएंट रहती है, इतनी मिठास काफ़ी रहती है। अब यहाँ पे मैंने एक टीस्पून बेकिंग पाउडर लिया है। जो खाने वाला छोटा चम्मच होता है ना, वही टीस्पून मैंने एक छोटा चम्मच बेकिंग पाउडर लिया है और एक चौथाई चम्मच यहाँ पे मैंने बेकिंग सोडा का यूज़ किया है, एक चौथाई चम्मच। और एक चुटकी केवल ये देखिए यहाँ पे मैंने नमक का यूज़ किया है, एक चुटकी ही लेना है नमक। और फिर हम यहाँ पे ऐड करेंगे तीन टेबल स्पून कोकोआ पाउडर, तीन बड़े चम्मच यहाँ पे कोकोआ पाउडर मैंने यूज़ किया है। बहुत ही ईजिली आपको किसी भी ग्रॉसरी शॉप पे मिल जाता है कोकोआ पाउडर। अब इसे हम अच्छे से छान लेंगे। छानना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है, उससे क्या होता है केक बहुत ही फ्लफ़ी बनती है। तो ये देखिए ये सारे ड्राई इंग्रेडिएंट को हम अच्छे से मिला लेंगे। देखिए इसे मिक्स कर लें। बहुत ही इजी है ये केक, इसमें ज़्यादा सामग्री एकदम भी नहीं लगती है। तो अब यहाँ पे हम पहले अपनी कढ़ाई तैयार कर लेते हैं जिसमें हमें केक बनानी है। तो एक कढ़ाई के अंदर मैंने स्टैंड रख दिया है, इसे ढक के हम 10 मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पे गर्म होने देंगे कढ़ाई को। तो ये हमारी कढ़ाई गर्म होके तैयार हो जाएगी। टिन भी तैयार कर लेते हैं। टिन में देखिए ऑयल मैंने अच्छे से लगा दिया है नीचे की तरफ, किनारे की तरफ, और ऊपर से मैं बटर पेपर रख दूंगी। अगर आपके पास बटर पेपर ना हो तो सिंपली आप इसे मैदे से डस्ट कर, कर सकते हैं, उसमें भी केक बहुत ही आसानी से निकल जाती है। तो ये बटर पेपर के ऊपर भी ऑयल ज़रूर लगाएं, उससे क्या होगा कि बहुत ही आसानी से केक निकलेगी। तो मेरे पास था बटर पेपर, इसीलिए मैं बटर पेपर का यूज़ कर रही हूँ। हर तरफ से अच्छे से ऑयल लगा दें। तो ये टिन भी तैयार हो गई है। तो ये तैयारी हो गई है। तो ये देखिए ये ड्राई इंग्रेडिएंट रेडी है। तो अब हम इसमें ऐड करेंगे वन फोर्थ कप ऑयल, और ये बहुत तेज़ स्मेल वाला ऑयल आपको नहीं लेना है। यहाँ पे मैंने सनफ्लावर ऑयल का यूज़ किया है वन फोर्थ कप, ये देखिए। और फिर हम यहाँ पे ऐड करेंगे इसमें दूध। तो ये दूध मैंने वही लिया है जो गर्म करके ठंडा कर लेते हैं ना, ये वही दूध है। एक कप दूध लिया है और थोड़ा-थोड़ा करके हम ऐड करेंगे इसे, एक साथ ना ऐड करें, जितनी रिक्वायरमेंट होगी उतनी ही हम इसमें ऐड करेंगे। थोड़ा-थोड़ा करके हम इसकी गुठलियाँ हटाते जाएंगे। हल्के हाथों से इसे मिक्स करें। ये देखिए अभी ये बैटर बहुत गाढ़ा है, तो थोड़ा-थोड़ा करके थोड़ा सा फिर हम ऐड करेंगे और इसकी रिबन कंसिस्टेंसी आने तक हमें इसका बैटर बनाना है।
ये देखिए, इसे अच्छे से हल्के हाथों से ही हम मिक्स करेंगे। तो ये देखिए, अब मैं आपको इसका टेक्सचर दिखा रही हूँ कैसे रिबन जैसा ये गिर रहा है। तो बस इतनी हमें इसकी कंसिस्टेंसी रखनी है। अब इससे पतला हम नहीं करेंगे। तो ये देखिए, 1 कप दूध मैंने लिया था, उसमें 3 टेबलस्पून दूध बच गया है, ये दूध नहीं लगा है। तो ये देखिए टिन रेडी है। तो अब हम इसमें बैटर लेकर पोर कर देंगे। ये देखिए कैसे रिबन जैसा ये गिर रहा है, यही इसकी एकदम परफेक्ट कंसिस्टेंसी है। और इसे एक बार टैप ज़रूर कर लें, इससे क्या होगा, कोई भी एयर बबल्स होंगी तो वो निकल जाती हैं। टैप कर दें इसे अच्छे से। और फिर ये जो प्री हीट होने के लिए मैंने कढ़ाई रखी है ना, उसमें हम इसे रख देंगे और फिर हम इसे ढक देंगे और लो फ्लेम पे इसे 35 मिनट के लिए अच्छे से बेक होने देंगे। ये देखिए, इसे मैंने ढक दिया है। 35 मिनट के लिए लो फ्लेम पे हम इसे अच्छे से पकने देंगे। 35 मिनट के बाद हम इसे चेक करेंगे। तो ये देखिए कितनी अच्छी केक फूल के रेडी है। तो एक टूथपिक इंसर्ट करके हम चेक करेंगे। देखिए एकदम क्लीन निकली है। तो अब हम इसे निकाल लेंगे केक को, इसे एकदम ठंडा होने देंगे। आधे घंटे के लिए इसे रख देंगे, आधे से एक घंटे के लिए, उसमें एकदम ठंडी हो जाती है। गरम गरम एकदम ना निकालें इसे। तो ये देखिए एक नाइफ़ की सहायता से हम इसे साइड से स्क्रेप कर लेंगे, ऊपर से प्लेट रखेंगे और इसे पलट देंगे, टैप करेंगे, बहुत ईजिली केक निकल जाती है। अब मैं आपको इसका टेक्सचर दिखाऊंगी, कितनी अच्छी केक बनी है, बहुत ही अच्छी जालियां आई हैं। ये देखिए एकदम परफेक्ट केक बना है। ये देखिए इसमें मैंने कोई भी दही, कंडेंस मिल्क, अंडे किसी का भी यूज़ नहीं किया है, तब पर भी ये केक एकदम परफेक्ट बनी है। ये देखिए मैं आपको इसको कट करके दिखा रही हूँ। अंदर से देखिए कितनी स्पॉन्जी बनी है ये केक। घर में रखे सामग्री से आप बहुत ही आसानी से चॉकलेट केक बना के रेडी कर सकते हैं। बच्चों को तो ये बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगी। देखिए इसको बनाने में कोई भी झंझट नहीं हुई और बहुत ही आसानी के साथ घर पे चॉकलेट केक बन गई। आप चाहें तो इसके ऊपर चॉकलेट सिरप से गार्निश करके भी सर्व कर सकते हैं। ये देखिए।